Welcome to lecture 24 of DD Basu and Laxmikanth series. Purpose of the series is कि हम प्रोविजंस को भी जानेंगे जिसके लिए लक्ष्मीकांत फेमस है, और DD Basu का जो एनालिटिकल कंपोनेंट है जो प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको भी कवर करते हुए चलेंगे। ज़रा एक बार यहाँ पर देख लीजिए कि कौन-कौन से सब टॉपिक्स हैं और इसी तरीके से हमारे lecture का फ्लो रहेगा। यस, सबसे पहले Governor, appointment term, why appointed as, why appointment procedure, यानी कि जब हम प्रेसिडेंट के लेवल पर देखते हैं तो president is executive head of state of India. हालांकि ये स्टेट वर्ड कई लोगों को काफ़ी कंफ्यूजिंग लगता है कि क्यों हम प्रेसिडेंट को एग्जीक्यूटिव हेड ऑफ स्टेट कहते हैं और जब Governor की बात होती है तो यहाँ पर भी हम एग्जीक्यूटिव हेड ऑफ स्टेट कहते हैं। मतलब क्या हुआ? देखिए, एक शब्द के एक से ज़्यादा मतलब हो सकते हैं कि नहीं हो सकते हैं। तो जब प्रेसिडेंट के रेफरेंस में बात करते हैं तो state as a political unit की बात करते हैं, इंडिया के रेफरेंस में बात करते हैं, यानी कि इंडिया एज अ स्टेट की बात करते हैं। जब Governor की बात करते हैं तो हम यूनियन के अंदर जो यूनिट्स हैं उन स्टेट की बात करते हैं जिनका हेड Governor होता है। अब जो डिबेट है इसके पीछे कि Governor की पोजीशन को भी ऐसा ही कर लेते जैसे कि इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है प्रेसिडेंट के लिए, तो जो ओरिजिनल जो ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन बना था वहां पर इलेक्शन का प्रोविजन था Governor के लिए भी, फिर ये चेंज क्यों हो गया? तो ऐसे क्वेश्चन आपके मेंस में भी आते हैं। Status of appointed Governor so far, तो अब यहां से जुड़ी बड़ी इंटरेस्टिंग डिबेट है, यानी कि डिस्क्रिशनरी पावर ऑफ Governor कहां कहां हो सकती है। अभी शायद आपने सुना होगा mister Ravi, Governor of Tamil Nadu, उन्होंने सेंथिल बालाजी नामक मंत्री जी को बर्खास्त कर दिया। तो ऐसे में जो डीएमके के सीएम है, मतलब तमिलनाडु के सीएम है, डीएमके पार्टी से संबंधित है, मिस्टर एम के स्टालिन, उन्होंने कहा हम इसको सुप्रीम कोर्ट लेकर जाएंगे, Governor के पास तो ये पावर है ही नहीं। तो आपके मन में सवाल उठता होगा कि देश तो कॉन्स्टिट्यूशन से चलता है, कभी ऐसा सुना नहीं था कि Governor अपनी मर्जी से ही हटा दें किसी मिनिस्टर को, तो फिर कैसे ये हो पाया? क्या है इसके पीछे की लीगैलिटीज? हमें इसके जवाब मिलेंगे आर्टिकल 164 में और आर्टिकल 163 में, दोनों को जानेंगे। इसके बाद condition of Governor's office, power of Governor, यहां पर हम सभी चीजों को जान लेंगे। Now council of minister appointment, ये इसका जो है नेक्स्ट पार्ट होगा। मतलब इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो Union Executive आपने एक बार पढ़ लिया, राइट, पार्ट 5 जब आप पढ़ें तो पार्ट 6 जो है उसके साथ मतलब रिवीजन करके पढ़ें। इससे क्या होगा कि वो चीज़ें बड़ी सॉलिडिफाई हो जाएंगी और जो कुछ क्वेश्चंस बनेंगे ट्रैप वाले आपके प्रीलिम्स के लिए जहां पर डिफरेंसेस पे बात होगी, तो वो चीज़ें बिल्कुल क्लियर कट दिमाग में बैठ जाएंगी। ठीक है, मैं उन डिफरेंसेस को खुद ही हाईलाइट करता हुआ चलूंगा। ठीक है, चलिए सबसे पहले Governor की बात करते हैं, ऑफिस ऑफ Governor। चलिए नाउ Governor. आपके मन में सवाल आना चाहिए कि इस पॉलिटिकल पोजीशन की जरूरत ही क्या थी, ना ना रहता है क्या हो, क्या दिक्कत हो जाती। तो मैं जानबूझकर आपके मन में ऐसे सवाल डालना चाहता हूं जिससे कि जब यूपीएससी एनालिटिकल क्वेश्चन पूछे तो आपके अंदर कुछ पॉइंट्स तो निकल कर आए। ऐसा क्यों किया गया, बताइए क्यों किया गया, क्या कहना है आपका? कुछ लोग कहेंगे सर ये तो ब्रिटिश टाइम से चलता हुआ आ रहा था। अच्छा, जो ब्रिटिश टाइम में ब्रिटिश प्रोविंसेस के लेवल पर Governor के पास पावर होती थी, क्या ऐसी ही पावर सेम indian constitution ने Governor को दी है? सवाल नंबर वन आना चाहिए दिमाग में। अच्छा, और क्या कारण हो सकता है? अच्छा, क्या आप ये ये कनेक्ट कर रहे हैं कि क्योंकि इंडिया में हमने पार्लियामेंट्री सिस्टम रखा, राइट, और पार्लियामेंट्री सिस्टम हमने दोनों लेवल पर रखा, लेवल नंबर वन यूनियन के लेवल पर भी रखा है कि नहीं? तभी तो हमारे पास क्या है, लोकसभा, राज्यसभा, और जो सरकार बनती है Council of Minister होती है रेस्पॉन्सिबल टू लोकसभा, है कि नहीं? अच्छा, सेकंड हमने पार्लियामेंट्री सिस्टम स्टेट के लेवल पर भी रखा, यानी कि स्टेट में भी जो भी गवर्नमेंट होती है, यानी कि जो Council of Minister होती है वो अकाउंटेबल होती है, राइट। किसके लिए अकाउंटेबल होती है? लेजिस्लेचर के लिए होती है, स्पेसिफिकली यहां पर लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए होती है। अगर दो हाउस हैं तो लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल, आप सबको पता है कि लोअर हाउस में मेजोरिटी से ही सरकार बनती है, चाहे स्टेट की बात करो चाहे सेंटर की बात करो। तो आप कहेंगे सर इसमें Governor क्या क्या लिंक? अरे पूरा पूरा लिंक है Governor का। कारण क्योंकि पार्लियामेंट्री सिस्टम में डुअल हेड का डुअल हेड का you can say provision होता है, डुअल हेड। अब ये डुअल हेड क्या होता है? सिंपल सी बात है, एक होगा हेड ऑफ स्टेट जो कि स्टेट के लेवल पर हो गए, कौन? Governor साहब या साहिबा। और ऐसे ही अगर हम बात करते हैं यूनियन के लेवल पर तो कौन होता है? प्रेसिडेंट होता है। सेकंड होता है हेड ऑफ द government जो कि स्टेट के लेवल, क्योंकि आज हम स्टेट पढ़ रहे हैं तो स्टेट के लेवल पे सीएम होता है और वहां पर कौन होता है? पीएम होता है। तो हमें एक बात समझ में आई कि डुअल हेड का सिस्टम पार्लियामेंट्री सिस्टम में होता है। अगर हमने पार्लियामेंट्री सिस्टम अपना ही लिया यूनियन और स्टेट के लेवल पर, तो भाई वहां पर Governor का पोजीशन तो देना ही था, क्योंकि डुअल हेड होने हैं, एक नॉमिनल बनाना ही बनाना है, तो Governor की पोजीशन को तो लेके चलना ही पड़ेगा आजाद भारत में, है कि नहीं? आप सोचोगे सर रखना ही क्यों है सर, पार्लियामेंट्री सिस्टम से केवल यूनियन के लेवल पर रख लेते। अरे एक्चुअली इसको लेकर डिबेट थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, डिबेट बड़ी इंटरेस्टिंग थी। जैसे श्यामा प्रसाद मुखर्जी वन मेंबर, उनका कहना था कि भाई प्रेसिडेंशियल सिस्टम होना चाहिए यूनियन लेवल पर, और क्यों ना हम वो वाला सिस्टम रखें जैसे कि यूएस का होता है। यूएस में भी स्टेट के लेवल पर जो Governor की पोजीशन होती है वही स्ट्रांग होती है, वहां पर कोई सीएम की पोजीशन नहीं होती यूएस में स्टेट के लेवल पे। तो ऐसे में उन्होंने कहा कि इसका बेनिफिट ये रहेगा, स्टेबिलिटी रहेगी, यानी कि यहां पर तो आपने बना दिया council of minister accountable to the legislature. Council of minister specific जो वर्ड यूज करते हैं हम क्या करते हैं, रिस्पॉन्सिबल टू लेजिस्लेचर। आप कहेंगे सर एक ही तो बात है, रिस्पॉन्सिबल लिख लो या अकाउंटेबल लिख लो। नहीं नहीं, पॉलिटी में हर एक वर्ड मायने रखता है, उसका कुछ ना कुछ रेफरेंस होता है। अगर मैं रिस्पॉन्सिबल यूज करता हूं तो रिस्पॉन्सिबल वर्ड यहाँ पे हमारी लॉ की भाषा में ये बताता है कि तभी तक आपकी सरकार रहेगी जब तक कि आपके पास मेजॉरिटी है। मेजॉरिटी मतलब आपके पास 50% से ज्यादा सीट हैं ऑफ टोटल स्ट्रेंथ, ठीक है ना। अब आप कहेंगे कि सर कहां आप Governor की बात कर रहे थे, इससे क्यों लिंक कर रहे हैं? लिंक है तभी तो फंडामेंटल स्ट्रांग होंगे आपके। लिंक देखिए क्या है, क्योंकि पार्लियामेंट्री सिस्टम में आपके जो ये बैठे हैं, जो हेड ऑफ द government है, ये तभी तक हेड ऑफ द government है जब तक कि ये मेजोरिटी एंजॉय कर रहे हैं, जब तक कि इनको, इनके पास पूर्ण बहुमत है। जब इनकी पूर्ण बहुमत गई, एक महीने बाद, दो महीने बाद, एक साल बाद, कभी भी जा सकती है भाई, धोखा तो कभी भी मिल सकता है, तो ऐसे में इनकी सरकार चली जाएगी। लेकिन अगर प्रेसिडेंशियल सिस्टम की बात करते या स्टेट के लेवल पे भी Governor के पास ही ऑल पावर की बात करते जैसे कि यूएस में होता है, तो ऐसे में एक बार जनता ने आपको चुन लिया तो अब नेक्स्ट, जैसे यूएस के केस में भाई प्रेसिडेंट फोर इयर्स तक, फोर इयर्स तक अब आप बने ही रहेंगे। अब केवल आप कब हटाए जा सकते हैं, आपने ज्यादा ही गलत काम कर दिया हो, यानी कि स्पेसिफिकली बात करेंगे हम कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट किया हो आपने, तो ऐसे में जैसे कि आपका इंपीचमेंट हो जाए, तो यानी कि लेजिस्लेचर का कंट्रोल इतना रहेगा आप पर कि अगर आपने वायलेशन किया कॉन्स्टिट्यूशन का तो आपको इस पद से हटा देंगे, नेक्स्ट इलेक्शन करा लेंगे, है ना। लेकिन यहां तो हेड ऑफ द government यानी कि सीएम पीएम के हटने के कितने चांसेस बने रहते हैं। जैसे कि आप देखिए महाराष्ट्र में क्या हुआ, उद्धव ठाकरे बन गए थे सीएम, हट गए कि नहीं हट गए, देखिए कितनी जल्दी चले गए। ऐसी मध्य प्रदेश में आपको याद हो कमलनाथ जी सीएम, वहां से सिंधिया जी ने फ्लाइट पकड़ी और पहुंच गए बीजेपी, उनको सिविल एविएशन मिनिस्ट्री मिल गई और ऐसे में वहां पर सीएम चेंज हो गया। तो इसी, इसी पॉइंट को डिस्कस किया जा रहा था हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिबेट में कि पार्लियामेंट्री सिस्टम में actually stability will be at stake, यानी कि stability of government will be at stake, stability, ठीक है, क्योंकि स्टेबिलिटी स्टेक पे रहेगी तो ऐसे में ये पॉलिसी कंटिन्यूटी को हैम्पर करेगा। ये यहां पर एक पॉइंट था Governor को और प्रेसिडेंट को ज्यादा स्ट्रांग बनाने के फेवर में। लेकिन यहां पर जो डॉक्टर अंबेडकर थे, जवाहरलाल नेहरू जी थे, उन्होंने एक पॉइंट दिया कि ऑनरेबल मेंबर्स, हमारा एक पॉइंट है कि आप स्टेबिलिटी ऑफ government और पॉलिसी कोहेरेंस अगर एक तरफ आपको चुनना हो और दूसरी तरफ आपको चुनना हो रेस्पॉन्सिबल government, ट्रांसपेरेंसी, ये शब्द उन्होंने यूज किए थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, अकाउंटेबिलिटी, तो आप किसको चुनेंगे? उन्होंने कहा कि अगर हम इस सिस्टम को लेकर चलेंगे जहां पर प्रेसिडेंट और Governor को इतना स्ट्रांग बना दे, तो ऐसे में पर्सनालिटी फैक्टर may dominate Indian politics. In India people are not that much aware about democratic values, democratic institutions. People are not that much aware about the power they have in their vote. तो ऐसे में हो सकता है कि पर्सनालिटी फैक्टर बहुत ज्यादा होल्ड कर ले Indian Polity में। दूसरा उन्होंने कहा कि इससे हो सकता है कि एक्सप्लोइटेटिव टेंडेंसीज आ जाए Indian Polity में, we can not take that risk. तो कई लोगों ने कहा अरे दुनिया में अलग अलग जगह चलता तो है, वहां तो नहीं आती एक्सप्लोइटेटिव टेंडेंसीज। तो उन्होंने कहा कि why we should look just at good examples. आप दुनिया में उन देशों को भी देखो जहां पर राष्ट्रपति शासन और राष्ट्रपति डिक्टेटर की तरह काम करने लगता है, और ये उस देश में होता है जहां पर लोग कम सजग होते हैं कानून के बारे में, अपने अधिकारों के बारे में, अपने संविधान यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। और मुझे डॉक्टर अंबेडकर और जवाहरलाल नेहरू जी का जो पॉइंट है वो बड़ा सॉलिड लगता है यहाँ पर। कारण आप मिडिल ईस्ट में देखिए, अफ्रीका में देखिए, जहां पर प्रेसिडेंशियल सिस्टम है, वहां पर एक बार राष्ट्रपति महोदय बन गए, हट नहीं रहे हैं, राइट। रशिया में देखिए, मिस्टर पुतिन बैठ गए हैं, हट नहीं रहे हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ कि जहां पर प्रेसिडेंट के पास की जो पोजीशन है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाए और लेजिस्लेचर का ऐसा कंट्रोल ना रहे जैसा कंट्रोल Indian पॉलिटिकल स्कीम में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमर्स ने देने की कोशिश करी है, तो वहां पर चांसेस बन जाते हैं टायरनी के, चांसेस तो बन जाते हैं। तो उन्होंने कहा कि भाई अभी अभी एक्सप्लोइटेशन से निकल रहे हैं ब्रिटिशर्स के, तो ज़्यादा तरजीह हम रिस्पॉन्सिबिलिटी, ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी को दे लेते हैं। तो फाइनली जो है Governor की पोजीशन को कहा कि ठीक है, आपको नॉमिनल ही रखा जाएगा, जैसे कि प्रेसिडेंट के लेवल पर इन पोजीशन को नॉमिनल रखा गया है। आप कहेंगे और रीजंस बताइए सर, और क्या रीजन है इनको लेने के। देखिए जब हम कह रहे हैं लेजिस्लेचर, तो लेजिस्लेचर का मतलब क्या होता है? तो आप कहेंगे सर बहुत ईजी बात है, तो टू मेक लॉ, है ना। और यूनियन के लेवल पर लेजिस्लेचर कैसे काम करता है, अभी अभी मैंने पढ़ाया था पिछले वाले लेक्चर्स में, क्या कि भाई Lok Sabha, Rajya Sabha and then president. क्या प्रेसिडेंट के साइन के बिना किसी बिल को आप में से कोई स्टूडेंट ऐसा है जो एक्ट करार दे दे, कह दे कि सर प्रेसिडेंट के साइन की जरूरत ही नहीं है, बिल रखवाइए लोकसभा में और बन जाएगा एक्ट? शायद आप में से कुछ लोग कहें सर सब कुछ मुमकिन है। देखिए मुमकिन भी तभी तक है जब तक वो कॉन्स्टिट्यूशन की लिमिट में है। अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम थोड़ा ना करा देंगे आप। बिल को एक्ट बनाना है तो लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट तीनों, मतलब यहां से पास होना चाहिए और प्रेसिडेंट के साइन होने चाहिए, राइट। प्रेसिडेंट के साइन के बिना एक्ट नहीं बन सकता। ऐसे ही स्टेट लेवल पर जो लेजिस्लेचर है वहां पर भी तो जो आपकी लेजिस्लेटिव असेंबली है, अगर यूनिकैमरल लेजिस्लेचर, यूनिकैमरल का मतलब होता है एक सदरीय व्यवस्था, और अगर मान लीजिए लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है, दो सदनीय व्यवस्था जिसको हम बाई कैमरल लेजिस्लेचर कहते हैं, तो ऐसे में दोनों से पास कराने के बाद आपको Governor साहब के पास रखना होगा। तो Governor जब तक साइन नहीं करेंगे तो कैसे बन जाएगा वो एक्ट, राइट? तो कहने का मतलब है कि जो लॉ मेकिंग प्रोसेस है at the level of state, उसके लिए Governor की पोजीशन जरूरी थी। पार्लियामेंट्री सिस्टम में डुअल हेड का सिस्टम होता है, इसके लिए Governor की पोजीशन जरूरी थी, राइट? तो we needed this nominal position. आप कहेंगे सर बस यही रीजन थे क्या, और कोई रीजन नहीं थे? अरे और भी रीजन है, ठहर जाइए जरा, बहुत सारे रीजन हैं। जब आंसर आएगा तो लिखना है आपको ना सारे रीजंस। दूसरा, आप मुझे बताइए कि जो हमारा फेडरल सिस्टम है, फेडरल सिस्टम समझते हैं, यानी कि यूनियन और स्टेट के बीच में पावर का डिस्ट्रीब्यूशन है। उसमें आप सबको पता है कि भाई यूनियन के पास ज्यादा पावर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ने दी है, ठीक है, यानी कि more power with the union. क्यों? जिससे कि जो सेपरेटिस्ट टेंडेंसीज हैं वो ना बढ़ जाए, है ना। तो मुझे बताइए अब अगर Governor की पोजीशन को ऐसा बनाया गया है कि जो प्रेसिडेंट हैं वो अपॉइंट करेंगे कौन Governor बनेगा, और उनका जो अपॉइंटमेंट है Governor का वो एक तरीके से ये शो कर रहा है कि यूनियन का एक चेक जो है Governor के थ्रू स्टेट पर रहेगा। बात समझ में आई आपको? मतलब Governor की जो पोजीशन है ना, Governor की पोजीशन है प्रेसिडेंट के प्लेजर पर। मतलब क्या हुआ कि प्रेसिडेंट जब चाहे Governor को हटा सकते हैं, जब चाहें जिसको Governor बना सकते हैं। जब when I am saying जिसको, it means basic qualification तो होनी चाहिए भाई, जैसे कि सिटीजन होना चाहिए, 35 इयर्स एज होनी चाहिए, राइट? और ऐसा ना हो कि साथ साथ में किसी लेजिस्लेचर का मेंबर हो या ऑफिस ऑफ प्रॉफिट पर हो, ऐसा ना हो। तो ऐसे में प्रेसिडेंट साहब आपको Governor बना सकते हैं। पर्पस क्या आपको वहां बनाकर रखने का, एक ड्यूटी आपको दी गई है कि इंश्योर करना कि जो स्टेट है ना, that is run as per the provisions of constitution. If a state government, their CM, Council of Minister, their departments are not working as per constitution, then it is the responsibility of Governor to use Article 356 and give report to the Honorable President कि सर जो स्टेट है ना उसका कुछ करना पड़ेगा आपको, क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से चल नहीं रही है। तो प्रेसिडेंट साहब कहेंगे ठीक है, अभी हम यहाँ पर स्टेट इमरजेंसी प्रोक्लेम कर देते हैं एज पर आर्टिकल 56, तो 356 के तहत वहाँ पर स्टेट इमरजेंसी लग जाएगी। अच्छा, प्रेसिडेंट आर्टिकल 56 का इस्तेमाल क्या केवल Governor की रिपोर्ट के बेसिस पर ही कर सकते हैं या फिर Governor की रिपोर्ट के अलावा भी वो ऐसा कर सकते हैं? कम ऑन, बताइए बताइए, सवाल दोबारा रिपीट करूं। मैंने कहा आर्टिकल 356 के तहत स्टेट इमरजेंसी, जिसको हम प्रेसिडेंट रूल भी कहते हैं, वो लग सकती है, ये बात तो पता है आपको।
मैंने बताया कि Governor की पोजीशन का यहां पर बना रहना इस वजह से भी जरूरी है जिससे कि हर एक स्टेट कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से चले, और Governor की position on the pleasure of president अगर है तो जाहिर सी बात है Governor will, the office of Governor is going to be used to keep a check over state administration. Use हो गया कि नहीं हो गया? यूज हो गया, इसकी यूटिलिटी हो गई Governor की पोजीशन की। अब मैंने कहा कि अगर Governor साहब ने रिपोर्ट नहीं दी कि भाई प्रेसिडेंट साहब यहां पर स्टेट मशीनरी ब्रेक है, मतलब स्टेट मशीनरी कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम नहीं चल कर रही है, तो क्या तब भी प्रेसिडेंट आर्टिकल 56 का इस्तेमाल कर सकते हैं? यस और नो? कम ऑन, आपको जवाब देना है, बताइए। देखिए आंसर इज यस, जी हाँ कर सकते हैं। ठीक है, यानी कि ये एक रूट हो गया रिपोर्ट, और बिना रिपोर्ट के भी प्रेसिडेंट साहब कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा चलो, क्योंकि ये टॉपिक तो हम एक्सपेंड कर ही रहे हैं तो साथ साथ इससे जो एंसिलरी ट्रैप क्वेश्चन बन सकते हैं उसको भी साथ साथ करते रहते हैं, है ना। चलिए, एक मेरा क्वेश्चन यहाँ पर है कि जब मैंने ये बता ही दी बात आपको प्रेसिडेंट रूल लग सकता है, मेरा सवाल ये है कि such action of imposition of president rule in a state on the basis of a report given, given by Governor, this decision can also be questioned in court of law. यानी कि ये जो आपने फैसला किया है भाई स्टेट इमरजेंसी लगा दी, इसको आ, इसको क्वेश्चन किया जा सकता है कोर्ट में, और कोर्ट चाहे तो ऐसे स्टेट में जो प्रेसिडेंट रूल लगा दिया, स्टेट इमरजेंसी लगा दी है, तो स्टेट जो है उस जो कोर्ट है उसको हटवा भी सकती है। तो बताइए ट्रू और फॉल्स, कम ऑन। देखिए आप इंटरेक्ट करते रहेंगे तो मैं इसको फर्दर डेप्थ तक ले जा सकता हूँ। तो ये क्लास आप चला रहे हैं, बेसिकली आपका इंटरेक्शन चला रहा है। Come on, answer is yes. ठीक, और वैसे मैं आपको बता दूं, ये जो इम्पोजिशन ऑफ प्रेसिडेंट रूल है आर्टिकल 56 है, ये अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थीम है, ये प्रीलिम्स के लिए भी और मेंस के लिए भी। ठीक है, यहाँ पर, अ, जो एस आर बोम्मई केस है, एस आर बोम्मई केस में क्या जजमेंट आया, क्या रिकमेंडेशंस थी, वो हमें यहाँ पर पता होना चाहिए, है ना। और इस, इससे जुड़ा, अ, पुंछी कमीशन ने क्या कहा है, सरकारिया कमीशन ने क्या कहा है with respect to usage of article 56, तो ये ऑब्जर्वेशंस हमारे पास होनी चाहिए। ठीक है, इशू ऑफ फेडरलिज्म यहाँ से कैसे बन जाता है, क्योंकि अल्टीमेटली फेडरल डिस्ट्रीब्यूशन तो है जी पावर का, और अगर इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हो रहा है, इंडिस्क्रिमिनेट हो रहा है, तो वो तो फेडरलिज्म के प्रिंसिपल के खिलाफ जाना है, और वो प्रिंसिपल तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ है। तो ये सारे जो पॉइंट्स आपको मैंने बताए वो इसके मेंस के क्वेश्चन में आप यूज करते हैं, है ना। चलिए थोड़ा कहानी को आगे बढ़ा लेते हैं, फिर डिस्कस, डिस्कशन स्टार्ट करेंगे।
तो ये बात तो आपको समझ में आ गई। All executive actions in the state has are taken in the name of governor. Governor is like nominal head, nominal head. एक और टर्म यूज किया जाता है डे जुएरे, यानी कि लीगली जो एग्जीक्यूटिव पॉलिसीज हैं, जो एक्शंस होते हैं, वो in the name of governor ही होते हैं। There shall be a governor of each state. अच्छा मुझे बताइए, अगर ये कहा जाए as per original constitution there can be one governor for more than one state और वन स्टेट और another union territory. So question क्या है? It was mentioned in original constitution that there can be a one governor for more than one state or one state or other UT. तो statement is true or false? Come on, fast. Rapid fire करना है आपको, ठीक है, इतना सोचना भी नहीं है, बस आप फास्ट करते रहिए, फिर मैं आगे आगे डायमेंशंस ओपन करता रहूंगा। देखिए एकदम आपने बता दिया यस, आपको पता है, आपने पढ़ा हुआ है, है ना। आंसर है फॉल्स। क्यों? अरे मैंने कहा ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन, ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में थोड़ी ना था वो वाला प्रोविजन, वो तो सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट कब आया था ये? 1956, इसके थ्रू ऐड किया गया था कि हाँ एक Governor एक से ज्यादा स्टेट का हो सकता है, ठीक है ना। यही बात है जो मैंने आपको बताई अभी अभी। Same person can be appointed as governor of two or more state under article 153, but it was done as per seventh constitutional amendment act. ये ध्यान रखेंगे आप बात, है ना। Governor की जो अपॉइंटमेंट है वो इलेक्टेड नहीं है, हालांकि जैसे हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट यहाँ पर हैं तो ये इलेक्शन के बेसिस पे होता है, लेकिन Governor के केस में इलेक्शन नहीं होता, अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट होता है। और ऑफिस कब तक रखते हैं? प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट तक रखते हैं। अब यहाँ पर एक बड़ा इंटरेस्टिंग डिबेट है। नॉर्मली माना जाता है कि अगर कोई आप Governor अपॉइंट हो गए तो आप पांच साल तक Governor उस स्टेट के रहेंगे, लेकिन कोई गारंटी नहीं है, जब प्रेसिडेंट साहब चाहेंगे आपको हटा देंगे। कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की डिबेट से निष्कर्ष निष्कर्ष निकल कर आता है कि सामान्यतः Governor अगर आपने अपॉइंट कर दिया किसी को किसी स्टेट का, तो उसको तब तक शायद ना हटाया जाए। शायद मैं वर्ड यूज क्यों कर रहा हूं, क्योंकि ऐसा कोई मेंशन ही नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में, लेकिन हम कॉन्स्टिट्यूशन की स्पिरिट को भी समझ रहे हैं, कई चीजें जो लिखी नहीं है। तो पर्पस ये भी बताया जाता है, शायद ये था कि अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट करेंगे, ब्राइबरी के केस में आएंगे, या कोई भी ऐसा करप्शन, कोई ऐसा केस आएगा जो Governor की पोस्ट पर बना रहना आपका ठीक नहीं है, इस वजह से आपको फिर Governor की पोजीशन से पहले पांच साल कंप्लीट होने से पहले हटाया जा सकता है। लेकिन क्योंकि ऐसा कुछ मेंशन नहीं है, सो ये किसके पास पावर आ जाती है? प्रेसिडेंट के पास पावर आ जाती है। तो क्या प्रेसिडेंट के पास ये पावर डिस्क्रिशनरी है? नहीं। President act on the aid and advice of council of minister. तो एक तरीके से council of minister at the level of union जैसे presently Modi ji, Amit Shah ji and their cabinet minister, they give a list to the honourable president, जैसे Draupadi Murmu ji, and she is going to appoint someone as governor in a state, right. और चेंज भी वही करेंगी। सिटीजन होना चाहिए, 35 साल age minimum, must not hold office of profit. ऐसा नहीं है कि आप Governor भी हैं और किसी और सरकारी जॉब से भी पैसा ड्रॉ कर रहे हैं, सैलरी और बेनिफिट्स ड्रॉ कर रहे हैं, ऐसा आप नहीं कर सकते, ठीक है। Should not be a member of legislature, ऐसा भी नहीं हो सकता आप साथ साथ एमपी रह लें या एमएलए रह लें, है ना। अगर आप एमपी एमएलए हैं तो आप Governor बन गए तो इस वजह से आपका एमपी एमएलए वाला पोजीशन अब नहीं रहेगा, है ना। पांच साल के लिए अभी आपको बताया। और टर्मिनेट कैसे किए जा सकते हैं, या तो डिसमिस कर दिए जाएं प्रेसिडेंट द्वारा, आर्टिकल 156 क्लॉज 1 में क्लियरली दिया हुआ है, या रेजिग्नेशन कर दें। आप रिजाइन करेंगे किसको, ध्यान रखिएगा जो Governor है वो रिजाइन किसको करते हैं, प्रेसिडेंट को ही करते हैं। अच्छा, मैंने कहा प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, तो प्रेसिडेंट ने अपॉइंट किया Governor को, ठीक है, लेकिन ओथ कौन दिलाता है यार, ये तो बताओ आप। और किसके एडवाइस पर किया, यूनियन के Council of Ministers. ओथ कौन दिलाता है, ओथ एक्चुअली दिलाएंगे जो chief justice of high court होंगे, और chief justice of high court अगर मौजूद ना हो स्टेट के तो उनके बिहाफ पर कोई और जो नेक्स्ट सीनियर जज होगा वो करेगा। तो ओथ जो है यहां से आती है, लेकिन अपॉइंटमेंट यहां से आती है। तो अपॉइंटमेंट यहां से आ रही है तो जाहिर सी बात है यहां पर यह भी ध्यान रखना कि रिजाइन भी वो किसको करेंगे, ऑनरेबल प्रेसिडेंट को ही करेंगे। ऐसा क्यों, कन्वेंशन ही है ना, क्योंकि आप अगर छोड़ रहे हो Governor की पोजीशन तो प्रेसिडेंट साहब को बताओ ना, so that president can appoint someone else, है कि नहीं। अब अपॉइंटमेंट क्यों, इलेक्शन क्यों नहीं भाई? यूनियन गवर्नमेंट मैनेज कर पाएगी कंट्रोल ओवर द स्टेट्स? आप खुद ही सोचिए, अगर Governor का भी इलेक्शन होता तो एक तरीके से ये तो वाली बात भी हो जाती, एक मयान में दो तलवार। Governor की पोजीशन कह सकती थी कि सीएम तुम्हारा तो कोई इलेक्शन ही नहीं होता, सीएम एक्चुअली इलेक्शन किसका होता है, लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर का होता है। तो तुम तो एक्चुअली एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से एज अ मेंबर इलेक्ट होकर आए हो और फिर तुम सीएम बन गए क्योंकि majority of MLAs of legislative assembly उन्होंने तुम्हें सपोर्ट कर दिया। लेकिन कायदे में देखा जाए तो तुमसे ज्यादा डेमोक्रेटिकली पावरफुल तो मैं हूं। कब? अगर Governor का भी डायरेक्ट इलेक्शन स्टेट होता तो अगर यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज से, यानी कि सभी जो एडल्ट लोग हैं, यानी कि जो जिनके पास वोटर आईडी कार्ड है, अगर वो वोट करते Governor के इलेक्शन में तो Governor कहते भाई मैं असली डेमोक्रेटिक पावर तो मेरे पास है डेमोक्रेसी में, क्योंकि मुझे तो पूरे स्टेट के लोगों ने वोट दिए, तुम कहाँ से ज़्यादा पावरफुल बनने लग गए। तो वहाँ पर Governor क्या करते, Governor जो है वो सीएम की एडवाइस से शायद ना चलते, कहते नहीं इसमें भी डिस्क्रिशनरी पावर, उसमें भी डिस्क्रिशनरी पावर, तो पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है ना। तो इस वजह से Governor की पोजीशन को हमें क्योंकि नॉमिनली बनाकर रखना था तो जाहिर सी बात है इसको अपॉइंटमेंट बाय द प्रेसिडेंट करना ही ठीक था।
अपॉइंटमेंट बाय प्रेसिडेंट है तो Governor की पोजीशन का इस्तेमाल ऑनरेबल प्रेसिडेंट यानी कि यूनियन कर भी सकता है to keep a check over the state, है ना। इलेक्शन कराते तो वेस्टेज ऑफ मनी भी था, वेस्टेज ऑफ टाइम भी था और सेपरेटिस्ट टेंडेंसीज बन जाती। क्यों? अब वो Governor और सीएम दोनों सी स्टेट से हैं, तो पॉलिटिकल बेनिफिट्स के लिए हो सकता है अलगाववादी जो विचार हैं उनको वो हवा दे देते, उनको पुश कर देते अपने पॉलिटिकल बेनिफिट के लिए, तो वो भी ठीक नहीं था। और पर्सनल इश्यूज पे इलेक्शन लड़ने लगते वहां पर, यानी कि इधर Governor है और उधर सीएम है। DD Basu में एक और इंटरेस्टिंग पॉइंट दिया हुआ है, वो कहा है उन्होंने कि देखो अगर Governor का भी इलेक्शन होता तो ऐसा हो सकता था कि जो पॉलिटिकल पार्टी है at the level of state वो क्या करती कि जो सेकंड बेस्ट कैंडिडेट उनको लगता है आफ्टर सीएम रूलिंग पार्टी जो स्टेट की बनने जा रही है, जो, जो बन सकती है, वो क्या करती कि जो सबसे सीनियर है उसको तो सीएम बनवा देते और जो सेकंड बेस्ट है उसको Governor बनवा देते। तो एक तरीके से Governor और सीएम की पोजीशन जो है इन टेंडम चलती। और यहाँ पर Governor की पोजीशन की एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर राज्य कोई ऐसा कानून बनाने की कोशिश करे जो यूनियन के लॉ के खिलाफ है, कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है, तो Governor उसको रिजर्व कर देता है ऑनरेबल प्रेसिडेंट के लिए कि प्रेसिडेंट साहब मुझे लग रहा है कि ये कानून जो है बनना नहीं चाहिए, ये बिल जो है यूनियन के खिलाफ है या कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है, तो आप जरा इसको जरा रिव्यू कर लीजिए। लेकिन आप खुद ही सोचो अगर Governor का भी इलेक्शन हो रहा है और सेम पार्टी से Governor और सीएम बन गए तो उनके बीच में तो साठगांठ हो जाती। वो कहते छोड़ो यूनियन को, साइड करो यूनियन को, आप बिल लाओ, हम एक्ट बनाएंगे और प्रदेश को अपने हिसाब से चलाएंगे। तो वो कॉन्स्टिट्यूशन के लिए खतरा हो सकता था ना, तो इसी वजह से यहाँ पर ये भी क्राइसिस हो जाता। Might lead to frequent friction, जैसे Governor और सीएम में फ्रिक्शन, वो तो मैंने आपको बताया, दोनों कहते हैं कि मैं डेमोक्रेटिकली ज़्यादा पावरफुल होना चाहिए। एक्सपेंसेस जो है, इलेक्ट्रल मेजोरिटी, अब एक और इलेक्शन कराना, राइट, तो ये तो हेडेक था, इलेक्ट्रल फटीग भी था, पैसा भी ज़्यादा खर्च करने वाली बात है। ये सारे पॉइंट ना आप एग्जाम्पल के थ्रू अपने मेंस के आंसर में देंगे, है ना। Arguments against nomination of Governor क्या है, नॉमिनेटेड अगर Governor करते तो वो जैसे अभी होता है तो ये कहा जाता है कि कितने सारे जो Governor होते हैं वो बाहर से ही तो आते हैं दूसरे स्टेट में। एक कन्वेंशन होता है कि हमेशा जो भी Governor बनाया जाएगा वो किसी बाहर वाले स्टेट के किसी व्यक्ति को लाकर बनाया जाएगा। कारण क्योंकि कितने सारे लोग वो बनाए जाते हैं जो एक्टिव पॉलिटिक्स में रहे हैं। तो खुद ही सोचिए, आनंदीबेन पटेल वो गुजरात की सीएम रही हैं, अगर उनको वहीं का ही Governor बना देते तो आपको नहीं लगता कि पॉलिटिकल ब्रास ऑलरेडी उनसे कनेक्टेड है रूलिंग पार्टी की, तो हो सकता है कि इन्फ्लुएंस करते Council of Minister पर, सीएम पर, राइट, उस पोजीशंस पर। तो ऐसे में बाहर, ठीक है, दूसरी स्टेट। माना जाता है कि Governor की पोजीशन पॉलिटिकली न्यूट्रल होनी चाहिए, तो इसी, इसी वजह से सेम स्टेट नहीं दूसरी स्टेट का। लेकिन इसका काउंटर आर्ग्यूमेंट देने वाले लोग कहते हैं यार ये तो गलत भी है, ये फॉरेन स्टेट से आप ला रहे हैं तो they are not that much connected to the administration, that much connected to the cause of the people, तो they are, they will not prove to be a role model. तो इस पर इसका जवाब आता है, भाई रोल मॉडल बन के करना क्या है, तुम नॉमिनल हेड हो, राइट? तो ultimately council of minister of state के हिसाब से आपको चलना है। आप डायरेक्टली डिपार्टमेंट से सवाल जवाब नहीं कर सकते, सीएम इज द ब्रिज। तो यहाँ पर ये आर्ग्यूमेंट आता है। Chances of friction will be there as well, यानी कि ये कह रहे हैं कि अगर इलेक्शन आपने इसलिए नहीं कराया Governor का कि भाई सीएम में और Governor में फ्रिक्शन आएगा, तो आज कौन सी शांति आ गई? अभी मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, जैसे तमिलनाडु में जो चल रहा है, इससे पहले जो हमारे अभी उपराष्ट्रपति हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं धनखड़ साहब, when he was in West Bengal, so he was having conflict, conflicting relationship with Mamta ji. तो यानी कि सीएम और Governor के बीच में तो अब भी फ्रिक्शन चलता है, भले ही वो नॉमिनेटेड हो, है ना। Method of appointment of Governor repugnant, repugnant है फेडरल सिस्टम के लिए। कहा गया कि जनरली जो फेडरल सिस्टम होते हैं तो वहां पर यह माना जाता है कि उनका जो हेड ऑफ द स्टेट होगा तो कम से कम वहां की सरकार, वहां की जनता का रोल तो होना चाहिए। अगर कोई UP, Bihar, for example Tamil Nadu, Kerala, अगर वहां के हेड मतलब एग्जीक्यूटिव हेड बन रहा है तो वहां की जनता, वहां के रिप्रेजेंटेटिव्स का रोल होना चाहिए। लेकिन ऐसे में स्टेट का तो कोई रोल है ही नहीं Governor की पोजीशन में। और इस, इस पर कितनी बार सलाह भी आ चुकी है by, by various committees which were made on centre state relations कि प्रेसिडेंट साहब जब आप Governor को अपॉइंट करें तो सीएम की जो ओपिनियन है वो मैंडेटरी होनी चाहिए, कंसल्टेशन प्रॉपर होना चाहिए। लेकिन हकीकत क्या होती है कि यूनियन की Council of Ministers जिसको चाहती है प्रेसिडेंट को लिस्ट देकर बनवा देती है। Elected president to be advised by council of minister at the centre, आप सबको पता है, मैंने बताया ना प्रेसिडेंट जो है वो Council of Ministers के एडवाइस के हिसाब से ही यहाँ पर अपॉइंटमेंट करते हैं। Now status of appointed Governor so far, अभी क्या स्टेटस है? States where one party had clear majority, Governor acted as constitutional और इम्पार्शियल हेड। क्यों? क्योंकि भाई क्लियर मेजोरिटी है इस पार्टी के पास, तो Governor के पास ज्यादा कुछ स्पेस नहीं बनता अपनी डिस्क्रिशनरी पावर का इस्तेमाल करने के लिए। States where are multiple parties, जैसे कोalition है या हंग असेंबली हो गई, जैसे कि गोवा के केस में हुआ था, Mridula Sinha was Governor there, और वहां पर Congress, BJP and other parties किसी की भी मेजोरिटी नहीं आई। 21 सीट चाहिए थी 40 में से, लेकिन किसी के पास मेजोरिटी नहीं थी, 17 किसी के पास, किसी के पास 13। तो ऐसे में Governor के पास स्पेस आ जाता है। Governor फिर वहां पर कहा जाता है कि सेंटर के एजेंट की तरह काम करने लगता है, आरोप लगते हैं। मतलब आप हमेशा ऐसे कहेंगे कि, अ, दिस इज ऑब्जर्व्ड, राइट? जैसे उस केस में था 17 सीट कांग्रेस के पास, 13 सीट बीजेपी के पास, लेकिन सरकार बनाने का पहला मौका कांग्रेस मांग रही थी, कांग्रेस को नहीं मिला, बीजेपी को मिला और फिर उसके बाद बीजेपी की वहां पर सरकार बनी। तो ये तो मैंने एग्जाम्पल आपको दिया है समझाने के लिए कि एक्चुअल में वहां पर फिर सेंटर कैसा जो चाहता है Governor उसके हिसाब से काम करने लगता है इन, इन केसेस में। Prevention of disruptive and separatist forces, ये तो इसका बेनिफिट है क्योंकि नेशनल यूनिटी एंड स्ट्रेंथ के लिए ज़रूरी है कि स्टेट्स पर भी एक चेक बना रहे, है ना। कंडीशंस क्या है, देखिए जो रेन्यूमरेशन है, रेन्यूमरेशन साढ़े तीन लाख के आसपास, कोई फिगर आपको रटने की ज़रूरत नहीं है। अ, फिर आप जो in during their tenure their remuneration can not be reduced, ठीक है। ऑफिशियल रेजिडेंस मिलता है, राजभवन मिलता है, अलाउंसेस प्रिविलेजेस मिलते हैं, राइट। तो Governor emolument and privileges act है अलग से 1982। ये बस ध्यान रख लेना कि एक्चुअली जो भी एमोल्यूमेंट होगा, जो भी अलाउंसेस होंगे, तो they are decided by an act, ठीक है ना। पावर ऑफ द Governor, अब एग्जीक्यूटिव पावर भी है, जुडिशियल पावर भी है, लेजिस्लेटिव भी है, और डिप्लोमेटिक और मिलिट्री पावर नहीं है। Diplomatic and military power president के पास होती है, इमरजेंसी पावर भी प्रेसिडेंट के पास होती है। यहाँ पर केवल आर्टिकल 56 वाले केस में ये रिपोर्ट भेज सकते हैं, खुद कोई इमरजेंसी नहीं लगा सकते। तो बेसिकली एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव और जुडिशियल पावर ही है प्रेसिडेंट के Governor के ऑफिस के पास, ठीक है। चलिए अभी तक यहाँ, आज हम यहाँ तक करते हैं, आप एक बार रीड कर लीजिएगा, कल मैं यहाँ पर इसको फर्दर एक्सपेंड करूंगा and I going, I am going to bring some trap questions, ठीक है।